तो सिद्धू मूसेवाला की पोस्टमार्टम रिपोर्ट आ गई है, उनका शव भी उनके पैतृक आवास पर आ गया है। लोग अंतिम दर्शन के लिए यहाँ उमड़ रहे हैं। पोस्टमार्टम रिपोर्ट के मुताबिक कुल सात गोलियां सिद्धू मूसेवाला को मारी गई थी हत्यारों द्वारा, जिसमें से छह गोलियां उनके शरीर के आर पार चली गई थी। यानी सिद्धू मूसेवाला पर जो घात लगाकर हमला हुआ था, कुल तीस से ज्यादा गोलियां चलाई गई थी। तीस गोलियां तो सिर्फ उनकी गाड़ी पर थी, लेकिन 40 राउंड से ज्यादा फायरिंग की गई थी, जिसमें से सात गोलियां सिद्धू मूसेवाला को लगी थी, छह गोलियां शरीर के आर पार चली गई थी और एक गोली जो उनके सीने में लगी थी वही मौत का कारण बनी है। ये पोस्टमार्टम रिपोर्ट के बाद डॉक्टरों ने यह खुलासा किया है कि सिद्धू मूसेवाला के सीने में जो एक गोली लगी थी उसी वजह से उनकी मौत हुई है। तो इस वक्त जो breaking खबर है वो ये है कि सिद्धू मूसेवाला का पोस्टमार्टम हो चुका है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट के मुताबिक कुल सात गोलियां उनको मारी गई थी। अपराधियों ने जो घेर करके उनको गोलियां बरसाई थी उसमें से सात गोलियां उनके शरीर में लगी थी, उनमें से छह गोलियां आर पार हो गई थी, एक गोली जो सीने में लगी थी वो फंस गई थी और उसी वजह से सिद्धू मूसेवाला की मौत हुई है। यानी सीने में गोली लगने से सिद्धू मूसेवाला की मौत हुई है। कुल 40 राउंड फायरिंग हुई थी, 30 राउंड फायरिंग उनकी जीप पर हुई थी। 30 राउंड फायरिंग अपराधियों ने उनकी जीप को लक्ष्य करके किया था, जिसमें से ज्यादातर गोलियां सिद्धू मूसेवाला चूंकि ड्राइविंग सीट पर बैठे थे वहीं चलाई गई थी और उनमें से सात गोलियां लगी थी। इस वक्त मैं तस्वीरें अगर आपको दिखाऊं, सिद्धू मूसेवाला के घर पर उनका पार्थिव शरीर आ चुका है। यहां पर दर्शन करने के लिए तमाम लोग जो आसपास के इलाके के हैं, कई ऐसे लोग मिले जो 100 किलोमीटर दूर से भी जो सिद्धू मूसेवाला की फिल्में देखते थे, उनके गाने सुनते थे, उनके प्रशंसक थे या उनके राजनीतिक सपोर्टर थे। अभी भी अगर सिद्धू मूसेवाला के घर पर देख देखें तो वहां पर कांग्रेस का झंडा लगा हुआ है। पिछला चुनाव उन्होंने लड़ा था कांग्रेस के टिकट पर। नवजोत सिंह सिद्धू जो उस समय कांग्रेस के प्रधान थे, उन्होंने उनको शामिल कराया था। चरणजीत सिंह चन्नी वहां पर थे, राजा बरार वहां पर थे, हरीश वहां पर थे। तो यानी कांग्रेस पार्टी ने बड़े ही बड़े ही आ, उम्मीद के साथ उनको पार्टी में शामिल किया था। हालांकि वो चुनाव हार गए थे, लेकिन वो कांग्रेस पार्टी में भी बने हुए थे। हमारे साथ आनंद तिवारी भी जुड़ गए हैं। आनंद तिवारी, आप इस पूरी अपडेट को उन्होंने ही दिया है, पोस्टमार्टम रिपोर्ट को। आनंद क्रिमेशन ग्राउंड पर है, यानी जहां पर सिद्धू मूसेवाला का अंतिम संस्कार किया जाना है वहां पर आनंद तिवारी। आनंद, वहां क्या तैयारी है और कब तक क्रिमेशन होने की उम्मीद जता रहे हैं?
जी देखिए, बिल्कुल अरुण, मैं आपको सीधी तस्वीर दिखाता हूं। देखिए ये बिल्कुल सिद्धू मूसेवाला का जो घर है जहां पर आप खड़े हैं अरुण, उसके पास ये ग्राउंड है और देखिए ये गाड़ियों का काफिला दिखाता है कि किस तरह से सिद्धू मूसेवाला की फैन फॉलोइंग थी। और अभी हमने कुछ महिलाओं से बात की मेन रोड पर, वो रो रही थी, वो भावुक हो रही थी। उनका कहना था कि हमने मानसा का बेटा खो दिया है, जो मूसा गांव की जो शान थी वो चले गया है और गैंगस्टर किस तरह से जो पंजाब में हावी हो रहा है। देखिए मेरे सहयोगी चमन आपको थोड़ा पीछे से दिखाएंगे इस तरह से, ये यहाँ पर तमाम जहां पर बैरिकेटिंग लग रही है, आप देख सकते हैं ये जो जगह दिख रही है जहां पर दीवार है, यहाँ पर एम्बुलेंस खड़ी हुई है और यहाँ पर फायर ब्रिगेड की गाड़ियां खड़ी हुई हैं। दरअसल ये क्रिमिनेशन ग्राउंड है जहां पर करीबन जो परिवार का कहना है कि जो सिद्धू मूसेवाला का पार्थिव शरीर है वो यहाँ पर करीबन 12 बजे आएगा और यहाँ पर अंतिम संस्कार जो है वो यहाँ पर किया जाएगा। तमाम लोग जो हैं फैन उनके जो हैं या गांव के लोग जो हैं वो सदमे में हैं और वो धीरे धीरे उनके घर जो उनकी हवेली है वहां पर पहुंचना शुरू कर रहे हैं। अभी सिद्धू मूसेवाला यहां पर शिफ्ट होने वाले थे, अभी उनकी शादी होने वाली थी, लेकिन उसके पहले ही वो गैंगस्टर के निशाने पे आए और उनकी किस तरह से दर्दनाक जो है वो हत्या कर दी गई है। यहां पर पंजाब पुलिस के कई दर्जन जो पुलिसकर्मी हैं वो चप्पे चप्पे पर तैनात किए गए हैं कानून व्यवस्था को दुरुस्त रखने के लिए और पूरी तरह से लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन जो है वो खराब ना हो। और यहीं से हम ग्राउंड रिपोर्ट आपको दिखा रहे हैं। करीबन 12 बजे जो सिद्धू मूसेवाला का पार्थिव शरीर है वो यहाँ पर क्रिमिनेशन ग्राउंड में आएगा और यहाँ पर जो अंतिम संस्कार है वो सिद्धू मूसेवाला का किया जाएगा।
जी, तो जैसा कि आनंद दिखा रहे थे कि अंतिम संस्कार जहां किया जाना है वहां किस तरह की पुख्ता सुरक्षा व्यवस्था की गई, क्योंकि हजारों की संख्या में समर्थक आने वाले हैं और कुछ समर्थक नारे का नारेबाजी करते भी दिखे थे। बड़ी बात क्या है आज, बड़ी बात यह है कि जो पार्थिव शरीर है सिद्धू मूसेवाला का, उसको उनके परिवार को सौंप दिया गया है और जो उनका पैतृक आवास है वहां पर उनका शव ला, लाया गया है। अंतिम दर्शन लोग कर रहे हैं, दूर दूर से लोग आए हैं, उनके समर्थक हैं, खासतौर से युवा वर्ग आ, उनके आ, अंतिम दर्शन के लिए आ रहा है। जो पोस्टमार्टम की इनिशियल रिपोर्ट आई, यानी आरंभिक रिपोर्ट आई है, उसमें सिर्फ यह कहा गया है कि सात गोलियां उनको लगी थी, छह गोलियां उनके शरीर के आर पार चली गई थी, एक गोली जो सीने में मारी गई थी वो गोली फंसी थी जिसकी वजह से उनकी मौत हुई है। ये पोस्टमार्टम की इनिशियल रिपोर्ट है, लेकिन अभी विस्तृत रिपोर्ट आना बाकी है। इस बीच बारह बजे उनका अंतिम संस्कार किया जाना है, लेकिन मैं उनके घर के बाहर हूं। मैं आपको फिर एक बार तस्वीरें दिखा करके बाकी डिटेल बताता हूं किस तरह से लोग लगातार उनके अंतिम दर्शन के लिए आ रहे हैं। लोगों का हुजूम सड़क के दोनों तरफ, ये जो उनका घर है दो सड़कों से जुड़ा हुआ है, तो दोनों तरफ से लोग यहाँ पर आ रहे हैं। खासतौर से जो आसपास की गांव की महिलाएं हैं वो रोते हुए जा रही हैं, क्योंकि उन्होंने उनको फिल्मों में गाते हुए सुना था। गांव का लड़का, इस गांव, एक छोटे से गांव मूसा का लड़का जो कनाडा तक, जो यूनाइटेड किंगडम तक अपने गानों की वजह से, अपनी कला की वजह से मशहूर हो गया था, उसकी दिन दहाड़े हत्या इस तरह से बहुत ज़्यादा लोगों को यहाँ पर हैरान और परेशान कर गई है। लॉरेंस बिश्नोई ग्रुप का नाम आया है इस पूरे घटना में और छह संदिग्धों को उत्तराखंड से हिरासत में लिया गया है। कुछ लोगों को यहाँ से भी हिरासत में लिया गया है, उनसे पूछताछ हो रही है। और एक ढाबे का भी सीसीटीवी फुटेज आया है जिसमें दिखाई दे रहा है कि छह सात लड़के सभी युवा हैं और वो यहाँ पर खाना खा करके निकलते हैं। शक ये जताया जा रहा है कि वही हो सकते हैं हत्यारे। आनंद तिवारी हमारे साथ और डिटेल के साथ है। आनंद, और क्या जानकारी है, कहां तक जांच आगे बढ़ी है?
जी देखिए अरुण, बिल्कुल लगातार जो पंजाब पुलिस की एसआईटी है वो कई लोगों को पूछताछ कर रही है। पुलिस का कहना है कि कुछ लीड्स मिली है, जल्दी जो शार्प शूटर है उनकी गिरफ्तारी की जाएगी। लेकिन देखिए हम आपको जो क्रिमिनेशन ग्राउंड है वहां पर तमाम जो मूसा गांव के लोग हैं जो काफी भावुक हैं, हम उनसे सीधे बात करते हैं। इनकी आंखों को देख के लग रहा है कि उन्होंने अपना बेटा खोया। जिस तरह से हमने कई महिलाओं से बात की थी। आ, ये बताइए, आपकी गांव का शान था सिद्धू, देश का विदेश तक उसने नाम रोशन करा, गैंगस्टरों के निशाने पे आया, दुख तो हो रहा होगा आप यहाँ पर आए एक अंतिम विदाई देने।
ਹਾਂਜੀ ਠੀਕ ਸੀਗਾ, ਵਧੀਆ ਬੰਦਾ ਸੀ।
ठीक नहीं हुआ?
ਬਹੁਤ ਹਾਂਜੀ। ਗਲਤ ਹੋਇਆ।
जी
ਬਹੁਤ ਗਲਤ ਹੋਇਆ ਜੀ। ਬਹੁਤ ਚੰਗਾ ਬੰਦਾ ਸੀ ਜੀ। ਬਸ ਕੁਛ ਦੱਸ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਜੀ, ਐਡਾ ਚੰਗਾ ਬੰਦਾ ਸੀ।
एक बेटा खो दिया आपने आज।
हाँ जी, ਬਹੁਤ ਮਾੜਾ, ਇੱਕੋ ਹੀ ਬੇਟਾ ਸੀ।
देखिए यहाँ पर कुछ और भी लोग हैं, हम उनसे यहाँ पर बात करते हैं। तमाम लोग जो हैं वो उमड़ रहे हैं, जो उनके फैंस थे या उनके गांव के लोग थे। सर, एक उभरते सितारे थे, न केवल मानसा में बल्कि पूरे विश्व में नाम रोशन करा, कई जगह गए, कनाडा में गाने गाए, उनके फेमस हुए थे, लेकिन गैंगस्टरों के निशाने पे आ गए।
ਦੇਖੋ ਜੀ ਕੀ ਪ- ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਪਤਾ ਕੀ ਬਾਣਾ ਬਣ ਗਿਆ ਜੀ।
हम्म, आप कहाँ से आए हैं आप?
ਉਹ ਮੁੰਡੇ ਨੂੰ ਮੈਂ ਆ ਪਿੰਡ ਦਾ ਸਾਹਨੇਵਾਲ ਹੈ ਜੀ।
अच्छा, इसी के लिए आए, बस अंतिम विदाई के लिए।
हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
देखिए कुछ युवा भी हैं, कुछ यूथ भी हैं, उनसे बात करते हैं जो जाहिर तौर पर आ, सिद्धू के फैंस होंगे, सिद्धू मूसेवाला के फैंस हैं आप। ये लग रहा है कि बहुत बुरा हुआ, ये एक उभरता सितारा चले गया गैंगस्टरों के निशाने पर।
ਬਹੁਤ ਮਾੜਾ ਹੋਇਆ। ਇੱਦਾਂ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ।
पंजाब में गैंगस्टर अभी आपको लग रहा है यूथ उनसे प्रे-, प्रेरित होते हैं,
ਗਲਤ ਗੱਲ ਆ, ਉਹ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕੁਛ ਕਹਿ ਨੂੰ ਕੁਛ ਕਹਿ ਰਿਹਾ।
क्या कहना चाहेंगे?
ਬਹੁਤ ਗਲਤ ਗੱਲ ਹੈ, ਮਾੜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਗੈਂਗਸਟਰਾਂ ਵਾਸਤੇ, ਬਹੁਤ ਮਾੜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਜੀ।
हम्म, कहाँ से आए आप?
ਪਾਤੜਾਂ ਸੇ ਆਏ ਜੀ।
ये दूर है यहाँ से थोड़ा सा मानसा, सिर्फ इसीलिए अंतिम संस्कार के लिए।
दूर से, दूर है जी। हाँ जी, हाँ जी, हाँ।
तो देखिए अरुण, अलग-अलग जगहों से, जैसे आप भी बता रहे हैं, इस गांव के जो लोग नहीं है, पड़ोसी गांव से या मानसा के और आसपास से लोग यहाँ पर पहुंच रहे हैं।
मुझे नहीं पता।
और जो है वो अंतिम, आ, देखिए ये, ये क्रिमिनेशन ग्राउंड है जहाँ पर कि सिद्धू मूसेवाला का अंतिम संस्कार होगा। और यहाँ पे देखिए, यहाँ भी तमाम पुलिस के जो अधिकारी हैं, जवान हैं, महिला पुलिसकर्मी हैं, उन्हें यहाँ पर तैनात किया गया है।
जी आनंद, जी आनंद, तो जैसा कि आनंद बता रहे थे कि अंतिम क्रिया जहां पर होनी है, अंतिम संस्कार जहां पर होना है, वहां पर लोग अभी से पहुंच गए हैं। लोग रो रहे हैं क्योंकि सिद्धू मूसेवाला बहुत सारे युवाओं के आदर्श थे, बहुत सारे युवा उनकी जैसा बनना चाहते थे। मैंने देखा यहाँ पर कई लोग सिद्धू मूसेवाला के तस्वीर की टी शर्ट पहन के यहाँ पर आए थे। लेकिन अब इस पूरी घटना पर राजनीतिक प्रतिक्रिया भी आ रही है। पुलिस अपने एंगल से जांच कर रही है, लेकिन राजनेता एक दूसरे पर आरोप लगा रहे हैं। सुनिए क्या कुछ प्रतिक्रिया आ रही है सिद्धू मूसेवाला की हत्या के बाद।
ਤੁਹਾਡਾ ਇੱਕ ਨੌਜਵਾਨ ਗੱਭਰੂ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡੀ ਬਰਾਦਰੀ ਦਾ, ਉਹਦੀ ਸ਼ਰੇਆਮ ਅਸੈਸੀਨੇਸ਼ਨ ਹੋਈ ਹੈ, ਐਡਾ ਵੱਡਾ ਕਾਂਡ ਹੋਇਆ, ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲ ਵੇਖ ਰਹੀ ਕਿ ਉਹ ਸਰਕਾਰ ਜਿਹੜੀ ਕਹਿੰਦੀ ਅਸੀਂ ਬਦਲਾਵ ਲੈ ਕੇ ਆਵਾਂਗੇ, ਅਸੀਂ ਡਿਫਰੈਂਟ ਰਾਜਨੀਤੀ ਕਰਾਂਗੇ, ਤੁਸੀਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਲਾਈਫ ਨਾਲ ਖੇਡ ਰਹੇ ਹੋ।
हमें तो रबाब बजाने को कहा था, सीखो रबाब सीखो, नहीं सीखनी तो सुना करो। हमारा बाबा तो रबाब बजाता था। हम किसके, किसको फॉलो करने लग गए हैं, किसको रूहानी रहबर मान लिया। वह बहुत तकलीफ में।
ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਨਿਸ਼ਬਦ ਹੋਇਆ ਹੋਇਆ, ਮੇਰੇ ਬਿਲਕੁਲ ਹੀ ਅਲਫਾਜ਼ ਸੁੱਝ ਨਹੀਂ ਰਹੇ ਕਿਉਂਕਿ ਜਜ਼ਬਾਤ ਹੀ ਜਜ਼ਬਾਤ ਚੱਲ ਰਹੇ ਨੇ ਭਰਪੂਰ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਾਤਾ ਪਿਤਾ ਨੂੰ ਮੈਂ ਦੇਖਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਉਹ ਸਾਰੀਆਂ ਬਚਪਨ ਦੀਆਂ ਯਾਦਾਂ ਸੁਣਾ ਸੁਣਾ ਕੇ ਇੰਨੇ ਰੋਏ ਆ ਨਾ ਅੰਦਰ।